अब 12 जून को नहीं होगी विपक्ष की बैठक 2024 से पहले क्या एक जुट हो पाएगा विपक्ष एन मौके पर नितीश न क्यों लिया ये फैंसला लोग सभा चुनाब से पहले विपक्षी एकता को मजबूत करने को लेकर कबायत शुरू हो चुकी है बियार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार सभी दलों को बीजेपी के खिलाफ एक जुट करने में जुटे हैं इसे लेकर पटना में 12 जून को सभी विपक्षी दल बैठक करने वाले थे लेकिन बैठक से पहले ही उसे टालना पड़ा अब बैठक कब होगी इसकी तारिक तो तैन नहीं हुई और आखिर बैठक को टालने का फैंसला एन मौके पर चौन लिया गया इसे लेकर सीएम नितीश कुमार ने क्या कुछ कहा सुनिये अब बैठक कर लिजिये और देख लिजिये उसके बाद का जो डिट तैय होगा तब बाराह वाला नहीं होगा बाराह वाला उसके लिए कि बाद पटना में समझेर देखिये बाद यह है कि सब गो फेड़ को आना है अब कोई दूसरा रिप्रेजेंटिटिट पाएगा इट शीक नहीं तभी नहीं इसलिए नहीं अनों का क्या दूसरे आ जाएंगे तो बाराज़ों को कहने लगे कि नहीं साप यह ठीक नहीं होगा बाराजून को होने वाली इस बेठक के टलने के आसार पहले ही नजर आ रहे थे इसका कारण था राहुल गांधी की मौजूदगी ना होना राहुल गांधी 12 जुन तक अमेरिका की यात्रा पर रहेंगे ऐसे में वे इसमें शामिल नहीं हो पाएंगे इसके अलावा कॉंग्रेस सध्यक्ष मलिकार जुन खडगे भी इस दिन पुर्ब निर्धारित कारेक्रमों के चलते व्यस्त रहेंगे तो कॉंग्रेस की ओर से इन दोनों नेताओं की उपस्तिती नहीं हो पाएगी इसके अलावा डियम के नेता और तमिलनाडू के सीम स्टालिन भी 12 जुन को पुर्ब निर्धारित कारेक्रम में ब्यस्त रहेंगे जिसकी वजह से बैठक को टालने का फैंसला लिया गया है 12 जुन को होने वाली बैठक टालने के एक बाद अब सभी दलों से अगली तारिक तैकरने को लीकर राय ली जो रही है हलांकि अभी इसकी पुष्टी तो नहीं हुई है लेकिन ऐसा माना जुआ रहा है कि अब 23 जुन को विपक्षी एक तकी बैठक हो सकती है इस खबर में फिलहाल इतना ही ताजा अपडेट के लिए बने रहें One India हिंदी के साथ